इंडिया की सबसे मिसअंडरस्टूड और लीस्ट अप्रिशिएटेड फिल्म का नाम बताओ। टाइम लग रहा है क्या सोचने में? मैं मदद करूं? The dinosaur Prabhas की फिल्म salaar, जिसमें वो सब कुछ था जो एक सच्चा सिनेमा लवर देखना चाहता है, मास, क्लास और खतरनाक स्टोरी टेलिंग। इस तरीके से किसी एक्टर को आज तक बड़ी स्क्रीन पर प्रेजेंट करते हुए नहीं देखा मैंने। हर सीन में ऐसा लगता था prabhas की फिल्म में फर्स्ट टाइम एंट्री हो रही है। इवन अगर आप मुझसे पूछोगे तो KGF से भी एक लेवल ऊपर का सिनेमा है salaar, क्योंकि वहाँ कहानी सिर्फ एक इंसान चलाता है, तो इस फिल्म में 100 कैरेक्टर्स लिखे गए हैं। लेकिन सिर्फ एक छोटी सी गलती और फिल्म का नाम पूरी तरह बदनाम हो गया। गलती बॉलीवुड के सबसे बड़े एक्टर के साथ अपनी फिल्म क्लैश करने के बारे में सोचने की। इसके बाद जो हुआ वो शायद कभी इंडियन सिनेमा में रिपीट नहीं होना चाहिए। Corporate booking, dirty politics, screen के लिए अगली फाइट, स्लो लेवल का फैन वॉर जिसमें जीता कोई नहीं लेकिन हार पब्लिक की हो गई। बट टाइम की यही तो स्पेशल क्वालिटी है, वो रुकता नहीं है, बदल जाता है, जैसे अब prabhas के लिए बदलना शुरू हो गया है। kalki 2898 ad वो फिल्म जिसको इंडियन सिनेमा के लिए गेम चेंजर बोला जा रहा है। बॉक्स ऑफिस तो हर कोई कमा सकता है, kalki ने पब्लिक का रिस्पेक्ट कमाया है। आज से 10 साल बाद हम हॉलीवुड में इंडियन मूवीज रिलीज करेंगे, जैसे डीसी मार्वल यहाँ पे करते हैं, और वहाँ से हजारों करोड़ रुपए कमाएंगे। तब हर कोई इसके पीछे का क्रेडिट kalki को ही देने वाला है। अगर ऐसा सिनेमा आज नहीं बनता तो शायद पब्लिक इंडियन सिनेमा का असली पोटेंशियल कभी जान नहीं पाती। लेकिन एक और क्रेडिट है जो kalki टोटली डिजर्व करती है, salaar को उसकी खोई हुई इज्जत वापस लौटाने का, क्योंकि नील साहब ने मौके पे चौका नहीं छक्का लगा दिया है। Salaar part 2 is officially loading sir, team की तरफ से अनाउंस कर दिया गया है। फिल्म आपके इतना पास खड़ी है जितना आप सपने में भी नहीं सोच रहे होगे। यकीन करोगे सिर्फ एक साल बाद हम थिएटर्स में डायनासोर को री वेलकम कर रहे होंगे। 2025 Salaar part 2 is officially 100% on. और कमाल की बात जानते हो, वही सेम लोग जो salaar को ब्रेन वॉश होकर ओपनली क्रिटिसाइज कर रहे थे, क्लैश करने के लिए ओवर कॉन्फिडेंट बोल रहे थे, salaar part 2 की न्यूज सुनकर इस बार सबसे पहला थॉट इनके दिमाग में क्या आया जानते हो? salaar 2 के साथ क्लैश करने से पहले बॉलीवुड को 100 बार सोचना पड़ेगा। बेस्ट न्यूज ये है, फिल्म इंडस्ट्री के जो लोग prabhas के स्टारडम पे थोड़ा बहुत डाउट कर रहे थे, वो kalki की सक्सेस के बाद बाहुबली एरा में वापस लौट आए हैं। इसीलिए prabhas की अपकमिंग मूवीज की शूटिंग जल्द से जल्द खत्म करके हर कोई kalki के बाद वो नेक्स्ट फिल्म बनना चाहता है जो थिएटर्स में पब्लिक के सामने आएगी। वैसे तो इस लिस्ट में राजा साहब का नाम सबसे ऊपर चल रहा था, लेकिन फिल्म का सब्जेक्ट थोड़ा सा रिस्की है, हॉरर कॉमेडी, जबकि आजकल मास सिनेमा का फैशन है। इसीलिए prashanth neel ने अपने कार्ड्स में से इक्का निकाला है और salaar part 2 की शूटिंग सिर्फ एक महीने बाद 10 अगस्त 2024 से स्टार्ट करने का मन बना डाला है। कम से कम 8 महीने फिल्म को शूट किया जाएगा और मेकर्स किसी भी कीमत पे 2025 से आगे फिल्म को लेट नहीं होने देंगे। मैक्स क्रिसमस 2025 रिलीज। अगर आप अभी भी सोच रहे हो कि इतना जल्दी कैसे हो सकता है, फिल्म टाइम पे रिलीज नहीं होगी, तो इसके पीछे एक सीक्रेट स्ट्रेटेजी है from mastermind prashanth neel. Actually में पार्ट 1 को शूट करते टाइम इन्होंने part 2 की 20% शूटिंग ऑलरेडी डन कर ली थी, जिसका सबूत वो डायनासोर वाला डायलॉग और ये प्रबॉस किलर लुक जो सिर्फ एक सेकंड के लिए स्क्रीन पे आया था और पूरा थिएटर स्टेडियम में बदल गया था। ये सब कुछ ऑलरेडी शूट किया जा चुका है एंड चांसेस बनते हैं कि अगले महीने हमें salaar 2 का छोटा सा अनाउंसमेंट teaser भी देखने को मिल जाए। हाँ जी, मेकर्स पूरी तरह kalki के हाइप का इस्तेमाल करके पब्लिक reaction को salaar part 2 के लिए कन्वर्ट करना चाहते हैं। अब सोचो, एक तरफ kalki का सेलिब्रेशन तो दूसरी तरफ salaar 2 का teaser रिवील। शायद ही इस टाइम कोई ऐसा एक्टर होगा जो prabhas के एक महीने आगे पीछे अपनी फिल्म रिलीज करेगा। अंदर की खबर यह है कि salaar पार्ट 1 में हमने जो देखा वो सिर्फ 10% था उस पूरी कहानी का जो नील साहब part 2 में रिवील करने वाले हैं। इंटरेस्टिंगली जिस तरह kalki का बैकग्राउंड महाभारत पे बेस्ड है, ठीक वैसे ही salaar का वर्ल्ड क्रिएशन भी महाभारत से इंस्पायर्ड बताया जाता है। स्पॉइलर वार्निंग, जिस तरह kalki में prabhas को कर्ण का रीबर्थ बताया है, ठीक वैसे ही salaar में भी prabhas का कैरेक्टर कर्ण से ही इंस्पायर्ड होगा। मॉडर्न दुर्योधन माने पृथ्वीराज का कैरेक्टर इन salaar, इनके बेस्ट फ्रेंड है कर्ण prabhas, लेकिन दोनों एक दूसरे की जान के दुश्मन कैसे बन गए वो होगी असली कहानी। prabhas जो फर्स्ट पार्ट में सिंगल लुक में दिखाई दिए थे वो part 2 के अंदर मल्टीपल डिफरेंट ट्रांसफॉर्मेशंस करते हुए नजर आएंगे। वैसे कुछ हिंट्स तो ये भी मिल रहे हैं कि salaar 2 में prabhas का डबल रोल होने वाला है, देवा और उसके फादर धरा दोनों का कैरेक्टर यही प्ले करेंगे। But on special public demand after kalki का रिस्पॉन्स, मेकर्स थोड़ा सा मन बदल सकते हैं और फिल्म में अमिताभ सर को उस रोल के लिए अप्रोच कर सकते हैं। जैसे nag ashwin ने एआई शॉट से अश्वत्थामा का यंग वर्जन महाभारत टाइम में रिवील किया, कुछ वैसा ही अमित सर का पास्ट salaar 2 में आ सकता है। जब इतना सब कुछ हो ही रहा है तो क्यों नहीं salaar 2 को नेक्स्ट लेवल पे पहुंचा दिया जाए, सिर्फ एक ऐसा सीन डालकर, monster versus dinosaur, Indian cinema blast. देखो, बहुत सारे कॉमन कनेक्शन प्लस पृथ्वीराज का यूनिवर्स हिंट और Kolar gold field into Khansaar, इन दोनों की टाइमलाइन का एक दूसरे से मैच करना। ज्यादा चौंकिएगा मत अगर salaar 2 में नील यूनिवर्स को ऑफिशियली रिवील करके इसको KGF 3 में आगे बढ़ाया जाए और देवा वर्सेस रॉकी का फिनाले बन जाए। कितना मजा आ रहा है ना सुनकर, prabhas का कमबैक इससे बेस्ट और क्या ही होगा। लेकिन थोड़ा सा रुक जाओ, सिर्फ एक टेंशन है गुरु। ड्रैगन नाम तो सुना ही होगा, नहीं सुना तो बता दूं, prashanth neel with junior NTR, इनकी फिल्म ड्रैगन की शूटिंग भी जल्दी स्टार्ट करके 2026 में रिलीज करनी है फिल्म। अब बोल तो ये रहे हैं कि नील साहब टू टाइमिंग करेंगे, माने salaar और ड्रैगन पे एक साथ काम करना पड़ेगा, लेकिन इससे salaar को ही सबसे ज्यादा नुकसान होगा। और जितना मैंने prashanth neel को फॉलो किया है, वो अपनी मूवीज के साथ कॉम्प्रोमाइज करने वाले डायरेक्टर नहीं है, वो भी तब जब आपके हाथ में prabhas जैसा न्यूक्लियर बॉम्ब है। तो एक बात 100% गारंटीड है, salaar 2 August 2024 में स्टार्ट हो जाएगी और फिल्म का अनाउंसमेंट वीडियो भी पब्लिक को मिल जाएगा। अब ड्रैगन के साथ ये क्या करते हैं और कैसे करते हैं वो देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा। कहीं ये आइडिया इनके दिमाग में घूम तो नहीं रहा है। तो बोलो फिर salaar देखी है कि नहीं आपने? अगर नहीं तो फिर salaar 2 में अपनी गलती सुधार लेना भैया, वरना डायनासोर मोड एक्टिवेट हो जाएगा। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.